तो हाई गाईज आएम मनीज धनकर और वाचिंग माई यूटूब चैनल और टेकन फान्स तो गाईज आज मैं बात करने हो ला हूँ गाईज अगर आप भी हैं एक माई यूजर तो आपके लिए वह एक ख़बर बहुत ही अच्छी है तो गाईज देखिए मैं भी एक माई यूजर हूँ तो मुझे मिला है जियो की तरफ से 10GB का एड़न पैक तो गाईज जियो और MI के पीच में कुछ ग्लेशन हुआ है अभी जिसके तरू आप सभी जियो माई यूजर है उनको जियो की तरफ से 10-10GB का 4G डाटा गिफ्ट में मिल रहा है तो गाईज कैसे आपको ये पैक लेना है और क्या सब करना है आज मैं इस डिडियो में बताऊंगा तो गाईज अगर आप एक MI user है और आपके पास एक 4G handset है और 4G handset में एक जियो का sim यूज करते हैं तो आपको मिलेगा पूरा 10GB का डाटा तो ठीक है गाईज 10GB का डाटा देखिए गाईज आपके पास ओना चीए 4G का sim card और आपको इस दिनों से उस sim card को यूज कर रहे हैं अगर आप sim card को यूज कर रहे हैं तो simply आपको क्या करना है माई जीव अप्लिकेशन में जाना है अगर आपके पास माई जीव अप्लिकेशन नहीं है तो प्ले स्टोर में जाईए माई जीव अप्लिकेशन सच कीजिए माई जीव अप्लिकेशन सच करने के बाद में आपको यहां पर माई जीव अप्लिकेशन निकेगा उसे इंस्ट जो जिए धंदिनादन ऊफर 399 का मैंने रिचार्ज गरवाय था ये एक्सपायर होने वाला है 29 जैनवरी को उसके बाद गाइस मुझे मिला था 5 जीवी राटा जो मुझे के वी सी प्लेएलोन में पार्टिसिपेट करने पार जिए चैट की तुरू उसकी दार मिला था वो भी मेरा गुणती जनवरी को यहां पर एक्सपायर होने वाला है लेकिन उसके नीचे आप देख पा रहे होंगे यहां पर आपको दिखाएदारा एड़न पैक 10 जीवी का तो गाइस यह दस जीवी का जो एड़न पैक है यहां पर यह मिल रहा है जियो यूजर्स को सोरी जियो जो MI phone यूज कर रहे हैं यह एक्सपायर होने वाला है 16 December को अगर आप भी एक जीवी का एड़न पैक मिल गया होगा तो आपको इसमें आगे कुछ करने की ज़रूत नहीं है जैसे ही आपका एक जीवी का परड़ी का लिमिट खतम हो जाएगा उसके बाद यह हाई स्पीड ड और तब तक आप चाहें तो एक दिन में भी आप इस 10GB डाटा को यूज कर सकते हैं जैसे आप इस तरह से 10GB डाटी का हाई स्पीड 10GB डाटा का एंजोईमेंट ले सकते हैं So hi guys I am Anish Dhankar, so guys thank you for watching this video, if you like this video, please like, comment and if you have any query, so guys please subscribe if you have more information, so thank you guys, मिलते हैं next video में